नमस्कार friends, welcome to Exam Guruji. मेरा नाम महेंद्र सिंह ठाकुर है, मैं labour inspector हूँ। मैंने ग्रुप 2 Sub Group 4 की जो 2017 की जो एग्ज़ाम थी उसे मैंने क्रैक किया था। तो फ्रेंड्स, इस बार जो ग्रुप 2 Sub Group 4 की एग्ज़ाम आई है जिसमें सबसे टफ टॉपिक जो बच्चों को लगता है और जिसमें एक्चुअली मटेरियल भी नहीं है, तो उसके लिए मैंने मैनेजमेंट के लेक्चर्स लिए हैं। तो आइए इस सेकेंड वीडियो में अब हम बात करते हैं जो ग्रुप 2 Sub Group 4 के जो प्रीवियस ईयर का जो सेकेंड पेपर आया था उसके बारे में। तो फटाफट हम फर्स्ट क्वेश्चन से शुरू करते हैं। Shop floor workers are associated with which of the following? Shop floor कार्यकर्ता निम्नलिखित में से किसके साथ जुड़े रहते हैं? तो इसका आंसर है लो लेवल। मतलब इसको आप सीधे से आप देख लीजिए कि जो लो लेवल का जो काम रहता है, शॉप के जो फ्लोर के जो कार्यकर्ता रहते हैं, किसी दुकान में जो सामान दिखाने वाले जो लोग रहते हैं, ये सब जो रहते हैं वो क्या काम को उनको किस लेवल पे लाते हैं? उनको लो लेवल पे लाते हैं। ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं था, सिंपल सा था। तो बस इसमें इतना ही है समझने के लिए कि लो लेवल में जो सबसे जो निचले स्तर के जो कर्मचारी हैं वो काम करते हैं। तो आइए अब हम सेकंड क्वेश्चन पे आते हैं। Which of the following is not a source of working capital? तो जैसे मैंने प्रीवियस जो मेरा सेट था उसमें मैंने डिस्कस किया था कि अगर कोई समझाने के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर कोई इस टाइप की चीज़ आ जाए जिसमें नॉट पूछा है तो अपने को नॉट को तो ऑब्वियसली बात है पढ़ना नहीं है, तो इसको ऐसे याद रखेंगे। जैसे इसका जो आंसर है वो ये है, ये वाला। तो ठीक है, अपन क्वेश्चन को ऐसा कन्वर्ट कर लेंगे सिर्फ समझने के पॉइंट ऑफ व्यू से। Which of the following is a source of working capital? तो ये है वाणिज्यिक पत्र, bank overdraft, discounting of bill. ठीक है, अब अपन बात कर लेते हैं कि वर्किंग कैपिटल क्या होता है। वर्किंग कैपिटल वो होता है फ्रेंड्स जो पूंजी रहती है ऐसी जो चलन में रहती है, जिसमें से जो पैसे का जो लेन देन जो रहता है वो तत्काल आना जाना लगा रहता है। ऐसा नहीं है जैसे बैंक में एफडी हो गया, एफडी क्या रहती है बैंक में एक जगह अपनी पड़ी रहती है, उसका आना जाना कहीं मतलब पैसे का लेन देन उससे कुछ होता नहीं है। तो इसमें सवाल में ये पूछा, अपन ने जो सवाल को कन्वर्ट किया है, which of the following is a source of working capital. तो कमर्शियल पेपर है। कमर्शियल पेपर क्या होते हैं फ्रेंड्स? ये बेसिकली बॉन्ड्स टाइप के होते हैं किसी कंपनी के साथ में, जिसमें बेसिकली तो पूरा चेक या डीडी टाइप का ही आप इसको समझ लीजिए। कमर्शियल पेपर एकदम तुरंत ही आप इसको कैश में कन्वर्ट कर सकते हैं, तुरंत ही आप बैंक में इनको ला सकते हैं अपने, अगर आपकी जो भी आपकी बॉन्ड की जो कंडीशन है उसके हिसाब से। तो कमर्शियल पेपर है, ये भी वर्किंग कैपिटल का सोर्स होता है। ठीक है, बैंक ओवरड्राफ्ट भी वर्किंग कैपिटल का सोर्स होता है। बैंक ओवरड्राफ्ट मतलब ये है कि आप बैंक से पैसा निकाल रहे हैं तो लिमिट से ज़्यादा का है, बैंक ओवरड्राफ्ट भी वर्किंग कैपिटल का सोर्स होता है। और discounting of bill, बिलों की भुनाई, ये भी वर्किंग कैपिटल होता है। जब उससे डिस्काउंट जब हो जाएगा बिलों से तो ऑब्वियसली बात है कि उससे पैसा आ जाएगा। अगर किसी बिल से 100 रुपये का बिल है, अगर उसको काट पीट के अगर 80 रुपये हो जाए तो उससे जो बिल के जो 20 रुपये आएंगे वो भी तो ऑब्वियसली बात है कि वर्किंग कैपिटल का एक सोर्स हो जाएगा। ये बेसिकली थोड़ा सा अलग सा पॉइंट है, पर अगर पैसों के तौर पर देखें कि हाँ इससे पैसे आ सकते हैं तो बिल्कुल ये एक तरीके का सोर्स ऑफ वर्किंग कैपिटल है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आइए अब हम थर्ड क्वेश्चन पे आते हैं। The time gap between the payment of raw material purchases and collection of cash from its sales is referred as। अब हिंदी में देख लीजिए इसको, कच्चे माल की खरीद के लिए भुगतान और बिक्री से नकदी की वसूली के बीच के समय अंतराल को डैश जाना जाता है। तो इसे कहते हैं फ्रेंड, इसका आंसर है कैश साइकिल। जितने भी ये सब चीज़ें आप काट दो, नहीं तो कंफ्यूज हो जाओगे आप। ये डायरेक्ट आप कैश साइकिल पे आ जाओ। कैश साइकिल होती क्या है, क्योंकि बेसिकली ये भी एक वन लाइन जो डेफिनेशन टाइप का ही, आप इसको समझ लीजिए, ठीक है। तो अब अपन क्वेश्चन को अपन समझ लेते हैं। सबसे ज़रूरी क्वेश्चन को समझना है, the time gap between the payment of raw material मतलब and the collection of cash from its sales, ठीक है। अब क्या होता है, किसी फैक्ट्री, ये फैक्ट्री है, एफ नाम लिख देता हूँ इसको, ठीक है। और यहाँ से फिर होलसेलर के पास जाएगा, फिर रिटेलर के पास जाएगा, ठीक है, और फिर आखिरी में आएगा कंज्यूमर के पास में, ठीक है। फैक्ट्री में सामान बना, फिर होलसेलर के पास आया, फिर रिटेलर के पास आएगा, फिर कंज्यूमर के पास आएगा। तो पूछा ये है कि यहाँ से कोई कच्चा माल जब बना है यहाँ से यहाँ तक में, तो इसमें जो टाइम गैप जो है फ्रेंड्स वो पूछा है कि वो टाइम गैप कितने, उसको उसे क्या बोलते हैं, ठीक है। Payment of raw material, raw material का परचेज यहाँ पे हुआ है, ठीक है, और आखिरी में कैश फ्रॉम it sales, ठीक है, कैश यहाँ से सेल्स कंज्यूमर की जो हुई फाइनल कैश, इस टाइम गैप को क्या कहते हैं, इसे कहते हैं कैश साइकिल कहते हैं, कैश साइकिल। यहाँ से इधर इसने भी पैसा कुछ लगाया होगा, इसने 1000 रुपये की कुछ चीज़ बनाई होगी और वो आते आते यहाँ पे अगर आखिरी फाइनल कंज्यूमर को 1500 रुपये में अगर मिली है, तो जो 1000 से 1500 रुपये आने में वापस जो उसका प्रॉफिट आने तक में इसको है ना फ्रेंड्स जो समय रहेगा उसे कैश साइकिल कहेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। अब आते हैं फोर्थ क्वेश्चन पे। Which of the following functions in an organization enhances the skill and capabilities of employees? ठीक है, तो इसमें कौन सी, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है ये कि किसी भी संस्था में कौन सी ऐसी चीज़ है जिससे कर्मचारियों की जो कैपेबिलिटीज़ हैं ये बढ़ती हैं। तो सीधी सी बात है, ट्रेनिंग से बढ़ती है। आप ट्रेनिंग करवाएंगे अपने कर्मचारियों का किसी भी संस्था में, तो उससे जो कर्मचारियों की कैपेबिलिटीज़ हैं, जो क्षमताएं हैं काम करने की, और जो काम जिसको नहीं आता वो सीख के वो अपना जो है स्किल्स बढ़ा सकते हैं। अब आते हैं फिफ्थ क्वेश्चन पे। Which of the following steps is necessary in human resource planning process every year to incorporate changes in it to make it more useful? ये थोड़ा सा टिपिकल क्वेश्चन है ये। इसमें पूछा ये है कि कौन सी ऐसी स्टेप है ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग, मतलब मानव संसाधन की जो विकास है उसमें किसी कंपनी का, जिसमें जो कंपनी के जो चेंजेस हैं वो कितने अच्छे से चल रहे हैं, कितने अच्छे से नहीं चल रहे हैं, उसको जानने के लिए। तो सबसे अच्छा जो इसकी प्रक्रिया है की समीक्षा करना, जो सबसे बेस्ट इसका जो आंसर है। दूसरे आंसर पे आप मत जाइए, वो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, वो उन पर अपने को नहीं जाना। जो मेन आंसर है अपन उसकी बात करते हैं। रिव्यूइंग प्रोसेस रहता है किसी कंपनी के ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग में एक इस टाइप का प्रोसेस है जिसमें कि जो कंपनी के जो चेंजेस रहते हैं वो अच्छे से हो रहे हैं, क्या कमी आ रही है, क्या दिक्कत आ रही है, उनको समझने में कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाती है, रिव्यूइंग प्रोसेस की प्रक्रिया अपनाई जाती है, ठीक है फ्रेंड्स।
अब बात करते हैं अपन सिक्स क्वेश्चन की। Dash is the tendency to जज people based on the perception of the group in which he belongs. ठीक है, तो ये एक एक्चुअली इसका आंसर पे आ जाते हैं डायरेक्ट हम। स्टीरियोटाइपिंग इसका आंसर है ये, हेलो इफेक्ट, प्रोजेक्शन, ये सब आप काट दो, ये अपने वेबसाइट में पढ़ना नहीं है। ठीक है, डायरेक्ट हम इसके आंसर को देखेंगे। स्टीरियोटाइपिंग होता क्या है, ये भी वन लाइन फैक्ट आप देख लो। स्टीरियोटाइपिंग का मतलब ये होता है, स्टीरियोटाइपिंग ऐसी टेंडेंसी है जिसमें लोगों को हम जज करते हैं कि किस टाइप की वो जो प्रवृत्ति है, दिमागी प्रवृत्ति या सोच की, मानसिक सोच विचार की प्रवृत्ति को वो बिलोंग करते हैं, रूढ़िबद्धता इस टाइप की। ठीक है फ्रेंड्स, एक स्टीरियोटाइपिंग की बेसिकली डेफिनेशन पूछी है, अगर आपको नहीं समझ में आ रही है तो आप बिल्कुल और भी आप सर्च कर लीजिए गूगल पे किस टाइप की आती है स्टीरियोटाइपिंग की, पर ये नॉर्मल एक डेफिनेशन है स्टीरियोटाइपिंग की। ठीक है फ्रेंड्स, अब आते हैं हम सेवेंथ क्वेश्चन पे। Which theory believe that leaders share some inborn personality traits. तो ये एक बेसिकली ये भी प्योर वन लाइन फैक्ट है, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं समझने को। तो trait theory of leadership, trait theory of leadership एक ऐसी थ्योरी है, इसका जो आंसर है बचे हुए काट दो ताकि आप देखो भी नहीं और ज़्यादा सोचो भी नहीं। ठीक है, ट्रेट थ्योरी ऑफ लीडरशिप ये कहती है कि जो लीडर होते हैं, जो हमारे नेता होते हैं, उनमें जन्मजात ही गुण होते हैं। सीधी सीधी बात बस इतना ही है इसमें। ठीक है फ्रेंड्स, अब आते हैं हम एट्थ क्वेश्चन पे। The practices and policies of government refers to. ठीक है, अब बहुत ये भी बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, जो सरकार की जो नीतियां हैं और जो सरकार के जितने भी काम है वो किस टाइप के जो क्या बोलते हैं कार्यों को निष्पादित करती है, मतलब किस टाइप के काम पे फोकस करती है, तो इसका है आर्थिक पर्यावरण पे। ठीक है, अब ये फिजिकल पर्यावरण मार्केटिंग तो कोई प्राइवेट कंपनी करती है, कल्चरल भी नहीं करती है। अपनी जो सरकार की जो नीतियाँ और जितनी भी पॉलिसीज़ हैं सारी की सारी आर्थिक पर्यावरण पर काम करती है, जिसका काम सिर्फ फाइनेंशियल रहता है, पैसों से लेन देन रहता है, उस टाइप की प्रैक्टिसेस और सरकार की जो नीतियाँ हैं उस टाइप के कामों पे लिप्त रहती है, मतलब कुल मिला के उनसे लेना देना रहता है। ठीक है, अब आते हैं हम नाइन्थ क्वेश्चन पे। Which of the following is used to measure and correct activities of subordinates to ensure that the events conform to plans? ठीक है, अब आते हैं इसको थोड़ा ये भी डिफिकल्ट क्वेश्चन है तो इसको हम समझ लेते हैं, हिंदी में एक बार इसको पढ़ लेते हैं। निम्नलिखित में से किसका प्रयोग अधीनस्थों की गतिविधियों और मापने और सही करने के लिए किया जाता है जिससे सुनिश्चित हो सके कि कार्यक्रम योजनाओं के अनुरूप है। तो ये बड़ा सा सिंपल सा क्वेश्चन है, आंसर है फ्रेंड्स इसका, जो इसका आंसर कंट्रोलिंग रहेगा। ठीक है, ये भी बहुत फालतू अपनी सब चीज़ों पे काट दो आप इसको। तो कंट्रोलिंग की जो प्रक्रिया है वो ऐसी प्रक्रिया है जिससे जो अपने जो सबॉर्डिनेट्स होते हैं, अपने साथ के जो लोग रहते हैं, उन पे अपन कंट्रोल बना सके, उन पे अपन देख सकें कि किस टाइप से वो काम कर रहे हैं, किस टाइप से नहीं कर रहे हैं। बहुत ही बेसिकली कंट्रोलिंग की डेफिनेशन पूछी है और कुछ भी नहीं पूछा है, कंट्रोलिंग होता क्या है ये। ठीक है फ्रेंड्स, ये अब आते हैं अपन 10th question पे। Dash refers to number of subordinates a superior can manage effectively. तो इसका आंसर है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको इंपॉर्टेंट ही समझ लीजिए।
ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इसका आंसर है span of control. Span of control है, चलिए यूनिटी यूनिटी आप काट दीजिए, ऑर्डर कम काट दीजिए। स्पैन ऑफ कंट्रोल का मतलब क्या होता है? स्पैन ऑफ कंट्रोल मतलब ये होता है कि जो एक आदमी है, मान लीजिए मैं कंपनी का टॉप लेवल का आदमी हूँ, ठीक है, और मेरे अंडर में जितने भी लोग हैं, जितने भी मेरे अंडर में लोग हैं, मैं उनको कंट्रोल कर सकता हूँ। मतलब कुल मिला के ये है कि कितने लोगों को मैं कंट्रोल कर सकता हूँ। सीधी सी बात है, मेरे नीचे 10 लोग हैं तो 10 लोगों को कंट्रोल कर सकता हूँ, 20 होते तो 20 को नहीं कर पाता, हर एक पे नज़र नहीं रख पाता। तो स्पैन ऑफ कंट्रोल, नियंत्रण विस्तृति, एक इस टाइप की सबऑर्डिनेट, इस टाइप की एक वो है प्रक्रिया है जिसके तहत जो है एक टॉप लेवल का जो मैनेजर है वो अपने अंडर के लोगों को कंट्रोल कर सकता है। ठीक है फ्रेंड्स, अब आते हैं हम 10th question पे। अब आते हैं हम 11th question पे। Purchase of machinery is an example of capital expenditure. Simple सा आंसर है, ज़्यादा कुछ इसमें वो नहीं है। किसी कंपनी के लिए मशीनरी परचेज करना, मान लो मैंने एक कंपनी खोली, उसके लिए मशीन लाना है, कुछ भी ज़माने भर की मशीन लाना है, तो उसमें जो मेरा जो पैसा जो खर्च होगा वो क्या होगा, वो कैपिटल एक्सपेंडिचर होगा। ठीक है फ्रेंड्स, ये मैंने गलत जगह टिक कर दिया, इस पर कैपिटल एक्सपेंडिचर होगा। बाकी चीज़ें करंट एक्सपेंडिचर इन सब पे आप मत जाइए, कैपिटल एक्सपेंडिचर पे जाइए। ठीक है, अब आते हैं हम 12th question पे। Operating level measures the effect of change in dash and operating capital in EBIT। अभी EBIT क्या होता है ये मैं आपको बता दूंगा। EBIT पहले अपन क्वेश्चन को समझ लेते हैं। ठीक है, अब उसका डायरेक्ट हम इसके आंसर पे आ जाते हैं। इसका आंसर है सेल्स क्वांटिटी, इसका आंसर है सेल्स क्वांटिटी। ठीक है फ्रेंड्स, अब अपन इस पूरा क्वेश्चन को आंसर के साथ कंबाइन कर लो। Operating leverage measures the effect of change in sales quantity and operating capacity of EBIT। Operating leverage क्या होता है फ्रेंड्स, उस टाइप का जो खर्चा जो रहता है किसी कंपनी का, जिसमें कि कंपनी के जो भी खर्चे हो रहे हैं रोज़ के, मान लो जैसे आज कंपनी खुली है, कंपनी में सामान आया है, लोग आए हैं, लोगों की सैलरी जो रहेगी वो जाएगी, और जितनी भी ऐसी दूसरी दूसरी छोटी छोटी चीज़ें जो रहती हैं उसको ऑपरेटिंग लेवरेज बोलते हैं, जो कंपनी का खर्चा डिसाइड करते हैं। ठीक है, अब उसमें वो भी कभी कम हो सकता है या तो कभी ज़्यादा हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, वो कम ज़्यादा दोनों हो सकता है। तो वो चीज़ क्या मेजर करती है, ठीक है, वो सेल्स क्वांटिटी को मेजर करती है। मतलब उसके हिसाब से अगर आज कम लोग आए हैं तो कम सामान बनेगा, मतलब जो सेल्स क्वांटिटी वो भी घटेगी, कम सामान बनेगा तो कम लोग आएंगे तो कम सामान बनेगा तो सेल्स क्वालिटी घटेगी, और वो आखिरी में कंपनी का EBIT जो है अर्निंग, वो उसको क्या बोलते हैं, अफेक्ट करेगा। EBIT का मतलब क्या होता है, earning before income and tax. ठीक है, मतलब जो earning before income and tax के, इनकम टैक्स के पहले लगने के पहले जितनी भी अर्निंग्स रहती हैं उसको वो करेगा। EBIT का फुल फॉर्म आप देख लेना, अर्निंग बिफोर, ऐसे लिख देता हूँ, इनकम and tax. दिख रहा होगा आपको ये earning before income and tax. मैं पूरा इस टाइप से लिख ही देता हूँ, रुको कंफ्यूज हो जाओगे सब लोग। ठीक है, ये है EBIT का फुल फॉर्म, आप इस टाइप से लिख लेना, ये बहुत ज़रूरी है, ये पूछ सकते हैं ये, तो बाद में आपको दिक्कत नहीं आए। ठीक है फ्रेंड्स, अब आते हैं हम 13 क्वेश्चन पे। The process of recording, classifying and summarising transaction is called book keeping. बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, बुक कीपिंग की डेफिनेशन पूछी है, उसमें बची हुई सारी चीज़ें अपन काट देंगे, आप इन पर कंफ्यूज मत होइए। बुक कीपिंग क्या होती है? बुक कीपिंग एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसे बही खाता लेखन बोलते हैं। आपने देखा होगा आजकल, पहले भी अभी भी जो सोनारों की दुकानें रहती है वहाँ पे चलती है लाल कलर की एक किताब रहती है, और आपने दूध डेयरी में देखा होगा, दूध डेयरी में आज भी लाल कलर की किताब चलती है, वो जिससे वो प्रोसेस क्या होता है बुक कीपिंग का ट्रेडिशनल प्रोसेस है। आजकल तो टैली, अकाउंटिंग, ये सब जितनी भी सॉफ्टवेयर्स हैं वो सब आ गए हैं। तो बुक कीपिंग क्या होती है? बुक कीपिंग बस एक वो प्रोसेस होता है जिससे रिकॉर्ड करते हैं हम, सारा लिखते हैं, समझते हैं और आखिरी में उसका निचोड़ निकालते हैं या विश्लेषण निकालते हैं कि प्रॉफिट हुआ, फ़ायदा हुआ, जो जितने भी ट्रांजेक्शन हुए हैं उसको बुक कीपिंग कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अब आते हैं 14 क्वेश्चन पे। The practice of omitting पैसे and then recording of and then rounding off the figures in the financial statement is based on materiality concept. देखो आजकल क्या हो गया है कि अपन जैसे जो पैसे जो जितने भी बन रहे हैं, मान लो किसी कंपनी का कोई बिल आया है 60 रुपये और 52 पैसे, ठीक है, तो अपन पैसे को राउंड ऑफ कर देते हैं, 50 से ज़्यादा, 50 पैसे से ज़्यादा होते तो अपन एक अगला रुपया अपन ले लेते हैं, 60 रुपये और 52 पैसे हुए तो अपन 61 रुपये ले लेते हैं। तो आजकल क्या हो गया है कि अपन सीधे पैसे का ओमिट करके अपन राउंड ऑफ कर लिया अपन ने, तो उस टाइप के कंसेप्ट को क्या कहते हैं, उसे मटेरियलिटी कंसेप्ट कहते हैं। ये भी वन लाइन फैक्ट है, आप इसको याद कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट है, मटेरियलिटी कंसेप्ट क्या होता है। ठीक है फ्रेंड्स, अब आते हैं 15 क्वेश्चन पे। Which of the given below statement are true और फॉल्स। अब ट्रू और फॉल्स का आंसर है ए ट्रू है और बी फॉल्स है, मतलब ये वाला जो ट्रू है और ये वाला फॉल्स है। ठीक है, तो ये सारे ऑप्शन अपन काट दो और ये जो फॉल्स वाला है इसको पढ़ने की ज़रूरत है ही नहीं अपने को, अपन सीधे की सीधे ट्रू वाला पढ़ते हैं क्योंकि अपने को वन लाइन फैक्ट अभी ध्यान रखने हैं। तो distributive justice refers to the perceived fairness of the amount of Amount and allocation of rewards among individual. Distributive justice होता क्या है, ये भी थोड़ा इंपॉर्टेंट को टर्म है, आप इसको समझ लीजिए। डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस यही होता है कि किसी कंपनी में अगर लोगों के बीच में या किसी भी एम्प्लॉयज़ के बीच में पैसा बंटना है तो वो एक सही तरीके से बंटना चाहिए, उसे डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस कहते हैं। सब में बराबर बंटना चाहिए, जिसने अगर सबने बराबर काम किया है तो उन्हें बराबर ही रुपया मिलना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस का यही फंडा रहता है। अब आते हैं अपन 16 क्वेश्चन पे। Which of the following events can be forecasted with the help of human resource planning? Human resource planning की अपन मदद से कौन सा ऐसा जो प्रक्रिया है उसको अपन जो है माप सकते हैं। कुल मिला मतलब माप नहीं बोले तो आगे फोरकास्ट मतलब ये होता है कि भविष्य का देख लेना, मतलब बोलते हैं ना अपन आगे का देख लिया, मतलब ये सोच लिया था अपन ने। तो ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग HRP का मतलब होता है ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग की मदद से अपन कौन सा ऐसा जो इवेंट है उसको अपन दूरदृष्टि या दूरदृष्टि देख सकते हैं इस टाइप से, तो वो है क्षयन दर, एट्रिशन रेट। एट्रिशन रेट मतलब ये होता है कि कोई चीज़ का जो नुकसान हो रहा है, जो क्षयन हो रहा है, वो पता करना। तो अपन ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग से ये वाली जो क्षयन दर जो है उसके बारे में पता कर सकते हैं अपन। ठीक है, जब ह्यूमन रिसोर्स आगे पढ़ेंगे तो उसमें डिटेल में अपन डिस्कस करेंगे ये। अब आते हैं हम 17 क्वेश्चन पे। Bank overdraft as per cash book is a credit balance. सीधे की सीधे आप बस इतना पढ़ लीजिए, ज़्यादा इसमें आपको दिमाग नहीं लगाना, ज़्यादा इसमें आपको इतना सोचना नहीं है, क्योंकि ये केवल वन लाइन फैक्ट ही है। कैश बुक के हिसाब से बैंक ओवरड्राफ्ट क्या होता है, क्रेडिट बैलेंस, ऐसे लिख देता हूँ, क्रेडिट बैलेंस होता है। ठीक है, और कुछ भी आप इसमें ज़्यादा समझने की नहीं है, बहुत डीप का अकाउंटिंग क्वेश्चन है ये। तो अब हम आते हैं 18th question पे। Which of the below given people are focused on the subjective inner world of thoughts, feeling and ideas. मतलब कौन से ऐसे लोग होते हैं जो वास्तुनिष्ठा, विचारों की भीतरी दुनिया एवं भावनाओं एवं विचारों पर केंद्रित रहते हैं, तो वो अंतर्मुखी टाइप के लोग ऐसे रहते हैं जो कि इन सब विचारों की भीतरी दुनिया, मतलब अपने अपने कुल मिला के खोए खोए से लोग जो रहते हैं वो अंतर्मुखी टाइप के लोग रहते हैं वो। ठीक है फ्रेंड्स, अब आते हैं 19 क्वेश्चन पे। Which of the skills are more important for a worker at a shop floor level. तो ये बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है कि एक शॉप फ्लोर लेवल का भी जो फर्स्ट क्वेश्चन आया था इसी सेट में, शॉप फ्लोर लेवल का आदमी वो होता है जो दुकान पे मतलब कुछ भी काम कर रहा है, ग्राहकों को सामान दिखाना, कुछ भी करना, तो उसके लिए सबसे बड़ा स्किल क्या होना चाहिए, उसके लिए सबसे बड़ा स्किल होना चाहिए मानव स्किल, ह्यूमन स्किल, मतलब फटाफट सामान लिखा के दिखाना। कंसेप्चुअल स्किल भी नहीं होगा क्योंकि उसको दिमाग नहीं लगाना, डिज़ाइन तो करना ही नहीं है, टेक्निकल स्किल भी नहीं करना, उसको सिर्फ अपना एक शॉप फ्लोर लेवल का जो आदमी, एक वेटर समझ लो आप उसको, एक वेटर को क्या करना रहता है, कुल मिला के अपने जो लाना ले जाना, सामान रखना, ये करना, ये कुल मिला के ह्यूमन स्किल ही दिखाने रहते हैं। ठीक है फ्रेंड, अब आते हैं 28th question पे।
28th question, the market price of a share of common stock is determined by. ये थोड़ा सा अच्छा एक वन लाइन फैक्ट में काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। The market price of a share of common stock जो है किससे डिसाइड होएगा, वो इसका आंसर है individual buying and selling the stock. तो दूसरे जितने भी है ये छोड़ दो इसको आप, इससे इतना कंफ्यूज हो जाओगे आप, ठीक है। किसी शेयर का जो स्टॉक है मार्केट प्राइस वो किस चीज़ से डिसाइड होता है ये पूछा है इसमें। तो डिसाइड होता है जो लोग इसको खरीद रहे हैं और बेच रहे हैं उस स्टॉक को, उससे जो है उसकी कीमत जो है डिसाइड होगी, और किसी भी चीज़ से डिसाइड नहीं होगी। केवल जो मार्केट प्राइस जो रहता है उन लोगों से डिसाइड होता है जो खरीद रहे हैं और जो बेच रहे हैं किसी स्टॉक को, ठीक है फ्रेंड्स। अब आते हैं 21वें क्वेश्चन पे। The verbal part of brand, the part that can be spoken or written is known as brand name. सीधी सी बात है, अभी अपनी बात हुई थी मर्सिडीज़ का, अब ये मर्सिडीज़ का ये लोगो होता है इस टाइप का, ठीक है, ये तो लोगो हो गया। अब उसके बाद मर्सिडीज़ का जो नाम है मर्सिडीज, ठीक है, ये मर्सिडीज़ का ब्रांड नेम हो गया, और कुछ भी नहीं। इसमें बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, ये तो शायद ही किसी ने गलत किया होगा। आते हैं अब हम 22वें क्वेश्चन पे। आते हैं अब हम 22वें क्वेश्चन पे। The coordinate dash coordinate a complex of set of activities to accomplish important non recurring goals. तो ये है प्रोग्राम, इसका आंसर रहेगा, ठीक है। अब आप इसको दूसरी चीज़ सारी हटा दो, अपन डायरेक्ट के डायरेक्ट ही इसके आंसर पे आ जाते हैं। तो प्रोग्राम क्या होता है? प्रोग्राम जो एक प्रोग्राम मतलब एक ऑर्गेनाइज, वो समझ लो आप, एक कार्यक्रम समझ लो। कार्यक्रम में क्या होता है, कुछ भी फंक्शन हो गया जिसमें क्या होता है बहुत सारी एक्टिविटीज़ होएगी जिसको हम सब लोग जो है एक अपने आपस में तालमेल करके मनाएंगे। जैसे मान लो आज कोई फंक्शन है, कोई सीएम साहब आने वाले हैं किसी भी स्टेट में कहीं पे ज़िले में, तो उधर एक उनके लिए प्रोग्राम हो गया, उसको कोऑर्डिनेट करना है, पुलिस व्यवस्था होएगी, प्रशासन की व्यवस्था होएगी, जितनी भी सारी व्यवस्था है, तो वो एक कुल मिला के वो सारी चीज़ों को जो है एक कॉम्प्लेक्स सेट ऑफ एक्टिविटीज़ बन जाती हैं, जिससे एक संयुक्त काम जो है बन जाता है। तो वो प्रोग्राम रहेगा, उसका मतलब रहेगा प्रोग्राम। जो समझ गए होंगे आप, इसमें कुछ है भी नहीं समझाने के लिए। बातें हैं 23वें क्वेश्चन पे। Profit, sundry credit, sundry debt and the like can be measured through financial control system. सीधी सी बात है, फाइनेंशियल कंट्रोल सिस्टम से आ जाएगा। किसी संस्था का प्रॉफिट हो गया, ठीक है, एक तो profit, sundry credit and sundry debt, मतलब वो ये है कि जो क्रेडिट और जो डेबिट जो रहते हैं कि संस्था के, मतलब पैसा आने वाला पैसा जाने वाला किस चीज़ से मेजर होता है, वो मेजर होता है फाइनेंशियल कंट्रोल सिस्टम से। मतलब जो संस्था की जो पैसे का जो लेन देन जितनी भी सारी चीज़ें हैं, प्रॉफिट हो गया, पैसों का लेन देन हो गया, डेबिट हो गया, उधार हो गया, सारी की सारी फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम या वित्तीय नियंत्रण प्रणाली से कंट्रोल होता है। ज़्यादा कुछ नहीं, वित्तीय नियंत्रण प्रणाली की एक परिभाषा टाइप की ही पूछी है, इसमें ज़्यादा इतना टफ नहीं है ये, ठीक है फ्रेंड्स।
अब आते हैं 24वें क्वेश्चन पे। Process of designing and maintaining environment in which individuals working in group efficiently employ resources is called management। ठीक है, is called management। आप सीधे से सीधे देखो, इसमें मैनेजमेंट की एक परिभाषा ही पूछ ली है और कुछ भी नहीं पूछा। मैनेजमेंट होता क्या है? मैनेजमेंट एक प्रोसेस है जिसमें कि एक इस टाइप का एनवायरनमेंट को हम डिज़ाइन करते हैं, मेंटेन करते हैं और इंडिविजुअल्स जो हैं उसमें बहुत अच्छे से काम करते हैं। इस टाइप के एक प्रोसेस को मैनेजमेंट कहते हैं फ्रेंड्स, और कुछ भी नहीं। मैनेजमेंट की कुल मिला के परिभाषा पूछी है इसमें। ठीक है, अब आते हैं 25वें क्वेश्चन पे। Capital invested by the owner is shown as a liability in the balance sheet due to dash। अब इसको डायरेक्ट हम आंसर पे आए थे सेपरेट एंटिटी कंसेप्ट, और जितने भी दूसरे कंसेप्ट हैं उनको आप मत करो, नहीं तो आप सब कंफ्यूज हो जाओगे। तो सेपरेट एंटिटी कंसेप्ट की कुल मिला के इसमें परिभाषा पूछी है। तो सेपरेट एंटिटी कंसेप्ट का मतलब ये होता है capital invested by an owner, मतलब किसी ओनर द्वारा तो पैसा लगाया गया है और उसको किसी अपनी जो कंपनी की जो बैलेंस शीट है, बैलेंस शीट में है ना उसने एक लाइबिलिटी मतलब देनदारी टाइप से बताया, तो उसे क्या कहते हैं, उसे सेपरेट एंटिटी कंसेप्ट कहते हैं। बस एक परिभाषा है, आप इसको डायरेक्ट ऑनलाइन फैक्ट लिख लेना कि सेपरेट एंटिटी कंसेप्ट मतलब कोई कैपिटल है किसी ओनर द्वारा इन्वेस्ट किया गया है और वो लाइबिलिटी जो मतलब बैलेंस शीट में एक लाइबिलिटी की तरह दिखता है। बस आप इसको इस टाइप से ऑनलाइन फैक्ट की तरह लिख लीजिएगा। तो फ्रेंड्स ये था सेकंड सेट। तो उम्मीद है कि फ्रेंड्स आपको ये सेकंड सेट में काफ़ी सारे क्वेश्चन से अच्छा आपको नॉलेज आपने लिया होगा और जितनी भी सारी चीज़ें आप याद रखिएगा, आप किताब में आप नोट भी करें क्योंकि मैनेजमेंट का जो मटेरियल है बहुत कम है। तो फ्रेंड्स ठीक है, मिलते हैं अपन नेक्स्ट लेक्चर में।